सवाल, eye Flu क्या होता है? जवाब, eye Flu आँखों का एक इन्फेक्शन है। इसे conjunctivitis, pink eye, red eye भी कहते हैं। इसे आमतौर की भाषा में लोग इसे आँखों का आना या उठना बोलते हैं। आँखों में यह इन्फेक्शन जो आँखों में कंजक्टिवा नाम की एक क्लियर लेयर होती है, जो आँख के सफ़ेद भाग और पलकों की आंतरिक परत को कवर करती है, उसके सूजन का कारण बनती है। इससे आँखों के सफ़ेद हिस्से में इन्फेक्शन फैल जाता है, जिससे देखने में काफ़ी परेशानी होती है। सवाल यह है कि eye Flu क्या छूने से फैलता है? जवाब, हाँ, ये एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में छूने से फैलता है। यह एक संक्रामक बीमारी है। यदि किसी व्यक्ति के एक आँख में ये प्रॉब्लम हुई और अगर उसने उस आँख को हाथ से छुआ हो, उसके बाद वह उसी हाथ से दूसरी आँख को छुआ जो ठीक थी, तो उस आँख में भी हो जाएगा। अगर वह व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति को छुआ तो उसको भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। यही कारण है कि यह बीमारी लोगों में तेज़ी से फैल रही है। सवाल, eye Flu क्यों होता है? जवाब, बारिश के मौसम में कम तापमान और ज़्यादा नमी की वजह से लोग बैक्टीरिया, वायरस और एलर्जी के संपर्क में आते हैं। यही एलर्जिक रिएक्शन और आई इन्फेक्शन जैसे eye Flu का कारण बनते हैं। सवाल है, क्या eye Flu का इन्फेक्शन सिर्फ बैक्टीरिया और वायरस से ही होता है? जवाब, नहीं, eye Flu कई तरह का है जो कई अलग अलग कारणों से आँखों को नुकसान पहुंचाता है। सवाल है, इस बीमारी के क्या लक्षण हैं? जवाब है, इस बीमारी के निम्न लक्षण हैं, जैसे कि नंबर एक, आँखों का लाल होना। नंबर दो, आँखों में सूजन, खुजली और जलन होना। नंबर तीन, लाइट से परेशानी होना। नंबर चार, सफ़ेद चिपचिपा पदार्थ आँखों से निकलना। नंबर पाँच, सामान्य से ज़्यादा आंसू आना। नंबर छः है, शरीर में दर्द। सवाल है, किन लोगों में eye Flu होने का ज़्यादा रिस्क रहता है? जवाब है, वैसे तो किसी को भी हो सकता है, लेकिन बच्चों में, एलर्जिक मरीजों में, बुजुर्ग और कम इम्यूनिटी वाले लोगों में ज़्यादा होने की संभावना होती है। सवाल है, आंखों में खुजली होने पर या सूजन होने पर क्या हाथ लगाना चाहिए? जवाब है, आंखों में खुजली या सूजन होने का मतलब है कि conjunctivitis है। इस कंडीशन में बार बार आंखों में हाथ लगाने से दूसरी आंख में भी इसके होने का खतरा बढ़ जाता है। इसके अलावा दूसरे लोगों को भी इसके होने का रिस्क रहता है, इसलिए हाथों से रगड़ना या छूना नहीं चाहिए। सवाल है, क्या ये आंखों में आंखें मिलाकर देखने से भी फैलती है? जवाब है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। यह इन्फेक्शन किसी की भी आंख में देखने से नहीं होता है, बल्कि यह बीमारी डायरेक्ट संपर्क में आने के बाद ही फैलता है।
जैसे कि अगर आप इस बीमारी से पीड़ित किसी व्यक्ति के कॉस्मेटिक सामान, रुमाल, तौलिया उपयोग करते हैं तो इस बीमारी के होने की संभावना बढ़ जाती है। सवाल है, इस बीमारी से आँखों का बचाव कैसे करें? जवाब, इस मौसम में eye flu से बचने के लिए सावधानी रखनी चाहिए। इस बीमारी से पीड़ित पेशेंट से उचित दूरी बनाए रखें और ना ही उसकी चीज़ें इस्तेमाल करें। आँखों में खुजली होने पर उसे हाथ से बार बार ना खुजलाएं। समय समय पर हाथों को धोते रहें। अपने कपड़ों को भी साफ रखें और नियमित रूप से इन्हें धोएं। सवाल है, जिनको eye flu के लक्षण हैं उन्हें क्या सावधानी रखनी चाहिए? जवाब है, खुद डॉक्टर न बने, विशेषज्ञ को दिखाएं। विशेषज्ञ के निर्देशों का पालन करें और दवाएं नियमित तौर पर लें। दूसरों के रुमाल और तौलिया इस्तेमाल न करें और ना ही अपना किसी के साथ शेयर करें। आँखों में इन्फेक्शन होने पर चश्मा लगाएं। इन्फेक्शन होने के बाद बाहर न निकलें, घर पर ही रहें। सवाल है, eye flu कितने दिन में ठीक हो जाता है? जवाब है, eye flu वैसे तो एक सप्ताह के अंदर में ही ठीक हो जाता है, लेकिन सीरियस कंडीशन होने पर यह 10 से 14 दिनों या फिर एक महीने तक रह सकता है। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इस बीमारी से आप जितना हो सके उतना बचाव करने की कोशिश करें। दोस्तों, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।